Hello friends, welcome back to Tube Talk दोस्तों, पिछले कुछ दिनों से मेरे पास काफी सारे ऐसे कमेंट्स आ रहे हैं कि थिएटर्स ओपन हो चुके हैं और मूवीज वहाँ पर रिलीज हो रही हैं लेकिन करोना के वज़ा से हम थिएटर्स पे नहीं जा पा रहे हैं लेकिन आज का ये वीडियो फोकस करेगा आने वाले कुछ एपरिल की ऐसी थिएटर्स रिलीज को जिनके आपको ये पता चलेगा कि उनके रिलीज होने के कितने टाइम बाद आप उसे किस प्लाटफॉर्म पर देख सकते हैं तो दोस्तों आईए इस वीडियो को शुरू करते हैं और आपको एग्जाक्ली बताते हैं कि थिएटर में रिलीज होने वाली इन मुवी का OTT रिलीज डेट और OTT प्लाटफॉर्म कौन सा होने वाला है दोस्तों शुरुआत करते हैं 26 मार्च को रिलीज होने वाली मुवी सायना की जो कि एक बायोपेक है सायना नहवाल पे जिन्होंनों ओलम्पिक्स में हमें बेड्मिंटन में मेडल दिलाया था इसकी लीड में आपको देखने को मिलेंगी परिनिती चोपड़ा दोस्तों इसका थीटरिकल रिलीज जो है वो 26 मार्च का है और इसकी फिलहाल नेट्फिक्स से बातचीच किल रही है इसके OTT राइट के लिए जो के बी तक फाइनल नहीं हुआ है जैसे ये फाइनल होंगे उसके बाद आपको चार हफ़ते में देखने को मिल जाएगी फिलहाल सिर्फ नेट्फिक्स ने इसके लिए बिट किया है तो most probably नेट्फिक्स को इसके राइट बहुत जल्दी मिलने वाले है दोस्तों 26 मार्च को एक और रिलीज मूवी होने वाली दोस्तों इसकी जो प्रोडक्शन हाउस है उसका नाम है इरोज इंटरनाशनल तो इसकी रिलीज के चार से पांच हफते बाद आपको इरोज नाव पर ये मूवी देखने को मिलेगी इसका ओल्रेडी फिक्स OTT रिलीज हो चुका है इसके थेरेटल रिलीज के बाद दोस्तो अब इसे थेरेटर में रिलीज किया जाएगा 9 अपरिल को दोस्तों मैं आपको यहां पर यह भी बता दूं कि इसके राइट्स को डिस्नी हॉट स्टार ने अल्रेडी खरीद लिया है और यह आपको डिस्नी हॉट स्टार पर देखने को मिलेगी 9 अपरिल के ओल्मोस चार से पांच हफते बाद यह रिलीज होगी शाम को साड़े साथ बजे एक्जाक डेट अभी नहीं है लेकिन थेटर रिलीज के पांच हफतों के बाद आप डिस्नी हॉट स्टार पर इस मूवी को देख सकते हैं जहां आपको मिताब बच्चन और इमरान हाश्मी चेहरे में देख दोनों को सेल कर दिये गए हैं अलग लग लैंगोजिस के लिए मोस्ट प्राइबली जो भी साउथ हिंडे लैंगोजिस हैं वह आपको एमेजॉन प्राइम पे स्ट्रीम होती हुए दिखेंगी इसकी रिलीज होने के बाद और जो इसका हिंदी वर्जिन है वह आपको नेट देखने को मिलेंगे सैफ अली खान और रानी मुखर जी यह मूवी भी काफी टाइम से बन करते आ रहे हैं और थीटर में रिलीज का इंतजार कर रही थी लेकिन इसे मौका ने मिला पर अब यह 23 अप्रिल को थीटर में रिलीज होगी इसके राइट्स और आपको यह नेट् प्रियर सिंग और अक्षे कुमार जैसे बड़े आक्टर और दोस्तों यह रोही छेटी इस मूवी को बना रहे हैं तो आप इससे बहुत ज्यादा धमा का एक्सपेक्ट अल्रेडी कर सकते हैं सूरे बंची अल्रेडी काफी ज्यादा है और इसकी 30 अप्रिल को इसने रिलीज हो के देखने को मिल जाएगी तो अगर आप इसका 30 अप्रिल को थीटर रिलीज मिस करते हैं तो एक महीने बाद exactly 28 मही को आप इसे नेट्लिक्स पर देख सकते हैं दोस्तों इसके लावा बात करें रूही की जो कि लास्ट वीक रिलीज हुई थी थी तीएटर में औ लेकिन most probably 23rd April को आप नेट्फिक्स पर रूही देख पाएंगे एकदम डिजिटल प्रिंट में दोस्तों इसके लावा दो और बड़ी मुवी जो रिलीज हुई है मुंबई सागा और संदीप और पिंकी फरार उसमें से मुंबई सागा की बिडिंग और नेट्फिक्स की सा लेकिन अपकी नोटी टीज पर कब किस डेट पर देख सकते हैं दोस्तों हम आगे भी रिसर्च करके आपके लिए इंफोमेशन लाते रहेंगे और कोशिश करेंगे आपके लिए ऐसा एक वीडियो बार बार बनाएं तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया तो हमारे चैन